हरे कृष्णा, कैसे आप सभी? I believe आप सब बढ़िया होंगे। आज की रीडिंग में देखने वाले हैं कि जब आपके SPOUSE <laughs> नाराज़ हुआ करेंगे तो अपनी नाराज़गी आपको कैसे Dikhaya Karenge, ठीक है। तो आज की रीडिंग कुछ इस प्रकार से होगी। पहले हम कुछ कार्ड्स निकाल लेते हैं आपके लिए, ठीक है। <coughs> देखते हैं आ, क्या सिलेक्शन कार्ड्स आते हैं आज, ठीक है। For pile one and pile two. Money मन भगवान का नाम लीजिए। ओके, सोलर प्लेक्सस चक्रा, मुझे कुछ वैसा चाहिए, चक्रा कार्ड तो नहीं इतना डिफाइन होगा, कुछ दूसरा कार्ड देखते हैं जिसमें कुछ पिक्चर वगैरह बनी हो ना, आपके लिए थोड़ा सहूलियत हो जाएगी। ओके ओके <coughs> ठीक है। सो पाइल वन के लिए ये पिक्चर्स आ रही हैं। एक आ, कुछ आदमी की पिक्चर है और एक है जिसे हाथ में तलवार लिए है, ठीक है। <coughs> तो पाइल वन आ रहा है emotional loss with this men card. Pile one, अगर आप इंट्यूटिव सिलेक्शन करना चाहते हो, ये एक वाटर कार्ड है, ठीक है, वाटर साइन मतलब वाटर कार्ड है। और पाइल टू है एयर कार्ड, एयर एलिमेंट, जिसमें एक हाथ में तलवार लिए हुए एक व्यक्ति है, ठीक है। एक है जो हाथ में तलवार लिए हुए है, एक है जो अपना हाथ दिल पे रखे हुए है। तो आप देख लीजिए, ऐसा व्यक्ति जो हाथ में तलवार लिए खड़ा है या ऐसा व्यक्ति जो अपना हाथ अपने दिल पे रखे हुए है। एक है वाटर एलिमेंट और एक है एयर एलिमेंट, ऐसे भी सिलेक्ट आप कर सकते हो। एक है ग्रीन कार्ड, एक है ब्लू कार्ड, ओके। <coughs> ऐसा आप देख सकते हो। इसके आसपास वाटर है, इसके आसपास ज़्यादा अर्दी एलिमेंट है, ठीक है, अर्दी नेचर वगैरह है। तो ऐसे भी आप देख सकते हैं। अगर आप अपने नेम इनिशियल के अकॉर्डिंगली सिलेक्ट करना चाहते हैं तो ध्यान से सुनिएगा आप, ठीक है, या डिविजन्स होंगे बिल्कुल लाइव, तो बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, ठीक है।
ये है पाइल वन, ये है पाइल टू। सो जहाँ मेरी उंगली जाएगी वही <coughs> नेम इनिशियल उस कार्ड पे आ जाएंगे, ठीक है। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. अब पीछे रिवाइंड करके दोबारा से सुन सकते हो, ध्यान से सुनो, ठीक है। और आपका जो भी नेम इनिशियल है वो पाइल आप सिलेक्ट करो, ठीक है। तो चलिए अपना पाइल सिलेक्शन कर लीजिए, मैं मिलूँगी आपको आपकी रीडिंग में। <coughs> राधे राधे पाइल वन। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। जैसे कि आपने इमोशनल लॉस कार्ड सिलेक्ट करा है, जो व्यक्ति अपना हाथ दिल पर रखे हुए हैं और जो भी नेम इनिशियल्स इसमें आते हैं कि लाइव डिस्ट्रीब्यूशन हुआ था, लाइव डिवीज़न हुआ था, तो अब जो भी नेम इनिशियल्स इसमें आते हैं वो पाइल वन को देख रहे हैं। एक्चुअली पेपर पे लिखने में ना पेपर का वेस्टेज बहुत ज़्यादा होता है, ये मैंने बहुत नोटिस करा है, इसलिए मैंने पेपर पे ना लिखना वगैरह ना छोड़ दिया है। ऐसे ग्रुप डिवीजन्स का ना वेस्टेज बहुत होता है, नहीं तो फिर दोबारा दोबारा वही पाइल्स यूज़ होती रहती हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैंने ये चीज़ थोड़ी सी अभी स्किप करी है कि पेपर का वेस्टेज इतना ज़्यादा ना हो। <coughs> सबसे पहले भगवान का नाम लेते हैं, ठीक है, फिर रीडिंग हम शुरू करेंगे। पहले मैं कर लेती हूँ शफल कार्ड को। चलिए सबसे पहले हम भगवान का नाम लेते हैं। <coughs> आइए देखते हैं आपके SPOUSE Apni Naraazgi आपको कैसे शो किया करेंगे, ठीक है, देखते हैं। ठीक है।
Nine of okay the hermit three of swords nine of cups three of wands and the ten of wands साथ में हमारे पास base chakra obstacles and challenges और साथ में है न्यू बिगनिंग्स ओके और आपका जैसा पहला कार्ड आया है इमोशनल लॉस ठीक है। देखो, एक तो ये चीज़ है कि जब भी वो आपसे नाराज़ हुआ करेंगे ना, वो थोड़ा सा ना अपने बातों में, अपनी आवाज़ में, अपने बात बात करने के तरीके में ना शो कर दिया करते होंगे। जैसे आवाज़ थोड़ी लो हो गई, रिप्लाई बड़े छोटे छोटे हो गए, कम्युनिकेट कभी करा कभी नहीं करा, कभी इग्नोर कर दिया आपकी बात को, ठीक है। और आँखों में ज़्यादातर ना उदासी छाई रहती होगी, आँसू रहते होंगे जब भी आप इनसे नाराज़ हुआ करोगे। अब ये उस केस में हुआ करेगा जब आप इनसे नाराज़ हुआ करोगे तो इनकी आँखों में आँसू होते होंगे जब आप इनकी बात नहीं सुनते होगे, और उस वक्त पे ये आपसे भी अगर नाराज़ हो जाते हैं जब आप इनकी बात नहीं सुन रहे हो <coughs> तो और ज़्यादा ही इमोशनल हो जाते होंगे, ठीक है। बट अगर आप इनसे नाराज़ नहीं हो, अगर आप बिल्कुल अच्छे मूड में हो लेकिन ये आपसे नाराज़ बैठे हैं, तो उस वक्त पर इनकी बातें थोड़ी छोटी छोटी हो जाती होंगी, कभी बात करते होंगे कभी नहीं, और या फिर बड़ा लो वॉइस में बात करते होंगे, करती होंगी। एक तो ये साइन है इनकी नाराज़गी दिखाने का, ये तरीका है। दूसरा अगर देखें तो ना डिस्टेंस मेंटेन करते होंगे। सपोज़ <coughs> एक सिनेरियो बताते हैं आपको। अभी आप कहीं से बाहर से आए हो, आपने कहा था मैं इस वक्त पे आऊँगी, आऊँगा, लेकिन आप उस एक्सपेक्टेड टाइम से थोड़ा देर पे आए, और ये आपके लिए इतना चिंता करके रखे हैं, इतना चिंता करी आपके लिए, आपको इतने कॉल्स करे, आपने एक भी कॉल पिक नहीं करा, इतने मैसेजेस करे, एक का भी रिप्लाई नहीं करा, इतना वेट आपका करा, फिर भी आपने मतलब इनको अवॉइड करा इनकी हर एक चीज़ को, तो अभी ये बिल्कुल नाराज़ बैठे हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना, नाराज़ बैठे हैं, गेट पे गए हैं, बार बार देख रहे हैं आओगे कब आओगे, आओगे कब आओगे, आओगे कब आओगे, आओगे कब आओगे। अब जैसे ही आने वाले हो एकदम से अंदर गए, टिंग टोंग बजी बेल, आपने बजाई, दरवाज़ा किसी और के थ्रू खुलवाया, खुद तो खोला नहीं, अगर हाँ घर में अकेले रह रहे हैं, रह रही हैं <coughs> तो खुद खोला, लेकिन आपको देखा नहीं, बस नीचे नीचे से देख लिया कि आज आप ये पहन के गए हो तो मतलब आप ही आए हो। <laughs> या तिरछी नज़रों से देख लिया, अच्छा हाँ यही आए हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। या अंदर जो एक होल होता है ना उससे देख लिया, अच्छा यही आए हैं, ऐसे खोल दिया।
लेकिन डायरेक्ट नहीं देखा बिल्कुल, आई टू आई नहीं करा। अभी जब आए तो <coughs> आप अच्छे मूड में हो। अब आप जब बैठे तो आप बड़े थके हुए, आपको ग्लास वगैरह दे दिया कुछ पीने के लिए, nine of cups water card है, पानी दे दिया कुछ पीने के लिए ठंडा ठंडा, जिससे आपको थोड़ी राहत मिले। आपके बैग वैग ले लिए, कहीं से आए हो आप चल चुल के, या फिर कहीं से आप कुछ काम से बाहर से आए हो, आपसे बैग वैग ले लिए और अपना रूम में जाकर बैठ गए आराम से, बस मस्त। अब आपने सोचा कि अरे वैसे तो ये मतलब जनरली ऐसा नहीं करते हैं, नहीं करती हैं, मेरे पास आते हैं, बैठते हैं, बात करते हैं, पूछते हैं, लेकिन आज तो ऐसा कुछ हुआ नहीं, क्या हो गया, तबीयत ख़राब है? आपने पूछ लिया क्या हो गया जी, तबीयत ख़राब हो गई? <coughs> तो कुछ रिप्लाई नहीं कर रहे। अभी आपने जब अपना फ़ोन वोन देखा, इतने सारे कॉल्स, इतने सारे मैसेजेस, इतने सारे ये वो, ओ भाई साहब, अब आपको समझ आया कि यहाँ तो ऑलरेडी मतलब बहुत कुछ खिचड़ी पक चुकी है, तो इसीलिए अभी मुझे बहुत संभल संभल के चलना पड़ेगा, नहीं तो कोई पता चले कि मैं ही फिसल जाऊँ। <coughs> अंदर की तरफ पे आप गए रूम में, अब आप जैसे बैठे <coughs> थोड़ा दूर हो गए, आपने कहा कि और बताओ क्या करा तुमने? कह रहे हैं कि नथिंग, कुछ नहीं। देखा, मतलब कुछ थोड़ा एक्सप्लेन करके बता सकते थे, लेकिन नहीं बताया। नथिंग, कुछ नहीं। अच्छा तो मुझसे पूछोगे नहीं मेरा दिन कैसा गया? बता दो। अच्छे से बोल सकते थे, लेकिन क्या बोला, बता दो। ठीक है, आप कह रहे हो नहीं मैं ऐसे नहीं बताऊंगा, मैं ऐसे नहीं बताऊंगी, अच्छे से पूछो। मूड नहीं है। अच्छा मूड नहीं है, क्यों नहीं है? मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। अभी थोड़ा बड़ा बोला, क्योंकि इनके बारे में जान लिया ना, इनके बारे में पूछ लिया। <coughs> मुझे कोई बात नहीं करनी अभी, मेरा मूड नहीं है अभी बताने का। तो अभी आप थोड़ा सा अच्छे मूड में हो, आप आए, बैठे, थोड़ा पास आए, तकिया लगा लिया इन्होंने, आपने तकिया उठा के फेंक दिया, आपने इनको ऐसे करके पकड़ लिया। अब बताओ, अब नहीं बताओगे क्या मूड है तुम्हारा, क्या हो रहा है तुम्हें? हाँ नहीं बताऊंगा, नहीं बताऊंगी। आपने इनके चीक्स पे पुच्ची करी। अच्छा अब भी नहीं बताओगे? नहीं मैं नहीं बताऊंगा। अच्छा इनकी आंखों के सामने आ गए, इनके फेस के सामने। अच्छा अब भी नहीं बताओगे? नहीं मैं नहीं बताऊंगा। इनको पीछे करा हल्का सा <coughs> और अच्छा अब भी नहीं बताओगे? हल्का सा इनको इनके क्लोथ से, इनके जो भी पहन रखे उससे पकड़ा और इनको हल्का सा पीछे करा। <coughs> अभी नहीं बताओगे? क्या जानना चाहते हो? आपका हाथ छुड़वा कर क्या जानना चाहते हो? उठ गए बेड से, क्या जानना चाहते हो? कुछ नहीं, बस ये कि तुम मुझसे दूर क्यों जा रहे हो? क्योंकि मैं तुमसे नाराज़ हूँ। अच्छा नाराज़गी किस लिए? अच्छा भाई अब तुम्हें ये भी नहीं पता कि मेरी नाराज़गी तुमसे किस लिए है। फ़ोन चेक करो अपना, चेक योर फ़ोन। हाँ मैंने चेक करा, तो उसमें क्या दिखाई दिया?
<coughs> बहुत सारे मैसेजेस, बहुत सारे कॉल्स। आप हंसने लग गए, कह रहे हैं ये हंसने का विषय है, ये हंसने की बात है। मैं यहाँ घर पे परेशान हूँ कि तुम कहाँ हो, तुम्हारी कोई ख़बर नहीं, किसी से लेना चाह रहा हूँ तो not reachable, <coughs> out of network area, ये वो पता नहीं क्या क्या, और तुम्हारा एक भी नहीं बनता कि तुम मुझे बता सको। आप कह रहे हो बुद्धू, अगर आउट ऑफ नेटवर्क एरिया आ रहा है it means मैं भी कॉल नहीं कर पाऊँगी ना, मैं भी कॉल यहाँ से मिला रही हूँ या मिला रहा हूँ तो मेरे यहाँ से भी आउट ऑफ नेटवर्क एरिया बोल रहा है ना। क्या तुम भी बातें करते हो? कई जगह पे नेट आता है, नेटवर्क आते आते हैं, कई जगह पे नहीं आते हैं। तो ऐसे ही ये थोड़ा नेटवर्क प्रॉब्लम भी चल रहा था, कनेक्टिविटी नहीं हो पा रही थी। अब आप इनके पास गए, इनको हल्का सा अपने पास बिठाया और इनका सर थोड़ा दबाने लग गए। अब जब सर दबाए, क्योंकि चिंता तो मन में भरी है और सर दर्द हो रहा है जनाब को, तो सर सर दर्द हो रहा है, हल्का सा सर दबाया और आपका ऐसे हाथ पकड़ के इन्होंने अपने सीने पे ले लिया। अब जब इतने अपने सीने पे लिया तो जाकर भाई साहब मतलब इतना ज़्यादा इमोशनल हो गए कि पता है तुम्हें कहीं दूर भेजने से कितना डर लगता है। <coughs> तुम्हारे बारे में ना पता चले तो कितना कितना कितने मन में बातें आ जाती हैं। You don't even know कि क्या क्या थॉट्स आता है। आप कह रहे हो इनके होठों पे ऐसे उंगली रखिए, मुझे सब पता है, और इनको एकदम से अपने हक कर लिया, तो ये आराम से शांत हो जाते होंगे। ऐसे होंगे ये। <coughs> कुछ समझा कर समझाओ लॉजिक्स के थ्रू, ऐसा हुआ, अच्छा मेरे से ऐसा हुआ इसलिए तुम नाराज़ हो, अच्छा मैंने ये इसलिए नहीं करा था, वो ऐसे हो गए, ऐसे हो गया, ऐसे करोगे तो नहीं समझेंगे। लेकिन इनके पास जाओगे, बैठोगे, थोड़ा सर दबा दोगे, इनको गले लगा लोगे तो अपने आप ही शांत हो जाएंगे। फिर कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं, सब अपने आप ही समझ जाएंगे। ऐसे होंगे आपके SPOUSE, इतने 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 प्यारे, इतने अच्छे, ठीक है। सो इस तरीके से वो अपनी नाराज़गी आपको दिखाते होंगे। एक दो मैसेजेस देख लेते हैं। एक दो मैसेजेस देखते हैं गाइस। स्पार्कल इन आईज, हाँ, जैसी नाराज़गी दूर हुई, आंखों में खुशी, आंखों में मुस्कुराहट, आंखों में एक तरीके की स्पार्कलनेस, मतलब एक चमकने लग जाती होंगी इनकी आंखें, <coughs> हैप्पी आईज हो जाती होंगी। लेकिन जब नाराज़ होते होंगे तो सैड आईज हो जाती होंगी, रेड आईज हो जाती होंगी, वेट आईज हो जाती होंगी, ऐसे हो जाता होगा इनका, आंखों से पता चल जाती होगी इनकी नाराज़गी।
तुझे लिखने में दिन चला गया, सोचने में रात बीता दी क्यों? ओके, सो इसका मतलब ऐसा हो सकता है कि इन्हें आपके बारे में ही हर वक्त थॉट्स चलते रहते होंगे। <coughs> चाहे आपके बारे में कुछ ये सोचें, चाहे आपके बारे में कुछ ये करना चाहें आपको खुशी देने के लिए, ये हमेशा ये सोचते रहते होंगे कि आप किससे खुश होगे, आप किस चीज़ से खुश नहीं होगे, आपको क्या चीज़ खुश कर सकती है, आपको क्या चीज़ खुश नहीं कर सकती है, आप इस वक्त पे क्या कर रहे होगे, आप इस वक्त पे क्या नहीं कर रहे होगे। मतलब <coughs> इनके ट्वेंटी फोर आवर्स में से कुछ आवर्स तो ऐसे ही होंगे जिसमें ये सिर्फ आपके बारे में सोचते होंगे। राहत बस तुमसे और चाहते सिर्फ तुम्हारी, तो इनकी राहत भी आपसे है और अगर कोई चाहत है तो वो भी आप ही से है और वो भी सिर्फ आपकी ही है, ठीक है। प्रेफर टू फील बैलेंस, ये ज़्यादा देर तक नाराज़गी अपनी ना रखना नहीं चाहते होंगे, बस ये सोचते होंगे कि बस आप आओ, मना लो, इनकी नाराज़गी दूर कर दो बस। <coughs> ठीक है। I want you to pet my head, देखा वही सर दबाने वाली बात आई, सर सहलाने वाली, नहीं तो अदरवाइज़ तुम्हें मेरी कसम दे दूंगा। हाँ, जब आप इनको नहीं मनाते होगे ना तो ये आपको अपनी कसम दे देते होंगे, अच्छा ठीक है तुम मेरा सर नहीं दबा रहे, लो मेरी कसम है तुम्हें, अब तो करना ही पड़ेगा। <laughs> इतने क्यूट होंगे। सो I hope आज की रीडिंग बहुत ठीक से समझ आई होगी। अगर अच्छी लगी हो लाइक Subscribe Comment जरूर करिएगा। अभी के लिए बाय, ठीक है, जय श्री कृष्णा, हरि बोल। राधे राधे पाल टू। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। Let's see आपके फ्यूचर SPOUSE Apni Naraazgi kese शो करते होंगे। आज की इस रीडिंग में हम ये देखने वाले हैं। सो बहुत ही क्यूट टॉपिक है, let's see. ठीक है, सबसे पहले कार्ड्स को हम शफल कर लें, फिर उसके बाद हम आपकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। <coughs> चलिए सबसे पहले हम भगवान का नाम लेते हैं।
ठीक है। <coughs> So we have the Ace of Cups, Six of Cups, Three of Cups, Five of Cups, oh God, we have the Six of Pentacles. सारे कप कार्ड आए हैं आपके। The new beginnings, rejoice and celebration, victory and success. Okay, अच्छा इनको इतना तो पता है कि ये नाराज़ होंगे तो आपसे देखा तो जाएगा नहीं और आप इन्हें मनाने तो आओगे ही आओगे। ये बिल्कुल डेफिनेटली इस चीज़ में श्योर हैं। और ये कभी-कभी ना जानबूझ के नाराज़ होते होंगे कि इनको ना आपका मनाने का तरीका बड़ा पसंद आता होगा। ये चीज़ यहाँ पे आ रही है। आपके मनाने का तरीका, जैसे आपने कोई स्वादिष्ट चीज़ बना दी इनके लिए, आपने इनके साथ कहीं जाने का प्लान बना लिया, चलो आप इनके साथ थोड़ी देर बैठ गए। अच्छा आप क्या हो, आप हर वक्त काम करने में लगे रहते हो, आपका आपका ना नेचर ही ऐसा है कि आपसे खाली बैठे ही नहीं जाता, मतलब कुछ ना कुछ करते रहोगे आप, आपको ऐसा लगता है बस कुछ ना कुछ करती रहूँ मैं, करता रहूँ, ऐसा है आपका। थोड़ी देर खाली क्या बैठ गए, दोबारा दूसरा काम याद आ गया, ऐसा होता होगा। तो कभी कभी नाराज़ इसलिए होते होंगे कि आप इनके पास शांति से बैठो तो कम से कम, तो इनको थोड़ा आपसे वक्त मिले। <laughs> ये चालें होती होंगी इनकी। तो कभी ये झूठी मूठी नाराज़गी दिखाते होंगे, कभी ये सच्ची सच्ची वाली नाराज़गी दिखाते होंगे। तो सच्ची मुच्ची वाली नाराज़गी कैसी होती होगी इनकी? झूठी मूठी तो हमने जान ली क्यों होती होगी, लेकिन सच्ची मुच्ची वाली कैसे होती होगी? सच्ची मुच्ची वाली ऐसे होती होगी जैसे सपोज़ मान लीजिए कि <clears throat> अच्छा पता नहीं, अभी डिपेंड करता है आप इतने रोमांटिक हो, आप इतने मतलब इतने ओपन हो के नहीं, अब वो डिपेंड करता है। अब इनके सामने हो गए तो वो भी बात अलग है, है ना। क्या है कि आ, <coughs> बात चल रही है डांस की, कौन अच्छा डांस कर लेता है, ठीक है। ऐसी मतलब घर में सारे बैठे हैं तो सबकी बातें निकल रही हैं जी ये अच्छा खाना पका लेते हैं, ये अच्छा पोइट्री कर लेते हैं, ये अच्छा गा लेते हैं तो ये अच्छा नाच लेते हैं, और ये अच्छा बोल लेते हैं तो ये अच्छा लिख लेते हैं, ये अच्छा ड्रॉ कर लेते हैं। तो सबके टैलेंट्स और हॉबीज़ के बारे में बात करी जा रही है। अभी जब इनकी बात आई तो आप थोड़ा सोचने लग गए या ये थोड़ा सोचने लगे। इन्होंने कहा कि आ, मेरे अंदर टैलेंट है, सबको सबके टैलेंट को आ, की प्रशंसा करना, ये भी एक टैलेंट होता है कि हर किसी के गुणों की प्रशंसा करना, ये भी एक टैलेंट है इंसान का। <coughs> तो कुछ लोग हंसने लग गए। अभी जब ये लोग हंसे तो उस बीच आपकी हंसी भी निकल गई। अब जब आप हंसे तो ये चिढ़ गए, तो ये थोड़े चिढ़ गए अभी इस बात पे। तो आपने थोड़ा सा अवस्था को संभालते हुए कहा, सिचुएशन को संभालते हुए कहा कि अरे नहीं नहीं यार, सही बात बोल रहे हैं, बिल्कुल कोई हंसने की बात नहीं है ये। तुम किसी की प्रशंसा कर सकते हो? अगर तुमसे कोई बढ़ के दिखा दे तो, कोई तुमसे अच्छा करके दिखा दे तो तुम कर सकते हो? नहीं कर सकते। सबकी पोल खोल के रख दूंगी अभी मैं, सबकी पोल खोल के रख दूंगा। तो ऐसे दूसरों को भी धमका देते हैं, ठीक है। आप मतलब आप दूसरों को भी धमका दोगे।
Just to handle the situation. और सबके ट्रुथ भी बाहर निकाल सकते हो। आप ऐसे हो, सबके सीक्रेट्स आपके पास हैं, लेकिन कभी भी आप <laughs> कह सकते हो, ठीक है, ये ऐसे करना नहीं चाहिए, लेकिन हाँ अगर कोई अपनी लिमिट से बाहर निकल रहा है तो उसको उसकी लिमिट में रखने के लिए। तो अभी जब इन्होंने आपका ये साइड देखा तो इनको अच्छा लगा कि आपने इनकी बात की थोड़ी वैल्यू करी, और फिर अंदर ही अंदर नाराज़ भी हैं थोड़े से कि आप क्यों हंसे भाई, ये हंसना तो नहीं चाहिए था। <coughs> इनके पास जाकर आप बैठ गए और आपने कहा कि इससे ज़्यादा बेस्ट टैलेंट कोई नहीं हो सकता। जब आप दूसरों के टैलेंट की प्रशंसा करो, इससे अच्छा टैलेंट कोई नहीं हो सकता। तुम सारे के सारे सबके टैलेंट फीके हैं इनके सामने, है कि नहीं? तो आ, उनको ऐसा लगा आप एक थोड़ा सा ना सरकैज़म में बोल रहे हो उनको छेड़ने के लिए। आपके हस्बैंड कह रहे हैं या वाइफ कह रही है आपके कान में आकर, अच्छा ये बताओ ये तुम सच्ची मुच्ची बोल रहे हो या मेरे को बस ऐसे ही छेड़ने के लिए? नहीं यार सचमुच में बोल रही हूँ। क्या मतलब सचमुच में बोल रहा हूँ? अब तुम्हें ये भी मतलब ऐसे ही लग रहा है मैं झूठी मूठी में बोल रही हूँ, बोल रहा हूँ। ये कह रहे हैं नहीं सच। तो आपने मेरे का हाथ दबाया और इनको थोड़ा चुप करवाया। अब जब सब कुछ क्लियर हो गया, ठीक है, सारे लोग चले गए, अब अपना अपने रूम में हो बैठे हो आराम से, तो ऐसी बात निकल रही है क्या क्या मज़े करे आज, <coughs> क्या क्या बातें करी, ठीक है। जब ये उपस्थित नहीं थे, प्रेजेंट नहीं थे, तो पीछे से क्या आपकी बातें हुई, कब जब आप उपस्थित नहीं तो पीछे से इनकी क्या बातें हुई, सारी बताते हो आप, ऐसे करते हो गए आप दोनों। तो अब फिर वही बात निकल के आती है कि तुम हंसी क्यों, तुम हंसे क्यों, ये बताओ यार। तुम्हें पता है ना अगर कोई किसी को मैं हंसते देखूँ तो मेरी हंसी छूट जाती है। हो सकता है आप लोगों को अपनी हंसी पर कंट्रोल ना हो, आप लोगों की थोड़ी गलत समय पे हंसी निकल जाती हो। <laughs> ये बहुत ज़्यादा ना, मतलब ये बहुत ही डेंजरस वाला चीज़ है कि अगर <coughs> गलत समय पे, गलत बिल्कुल गलत वक्त पे, रॉन्ग टाइमिंग पे हंसी आपकी निकल जाए तो बहुत एम्बेरसमेंट होती है सच में, मतलब लिटरली मैंने फेस करी हुई है। <laughs> तो अब पता नहीं किस किस ने ये फेस करी हुई है ये चीज़। तो क्या है, <coughs> क्या होता है कि ये आपसे पूछते हैं, आप कह रहे हो यार ये है भाई, अच्छा ठीक है, अब ये मेरे, मेरे में कोई इम्परफेक्शन है तो क्या इस चीज़ को लेकर तुम मुझसे चिढ़ोगे? फिर तो तुम्हारा जो टैलेंट है कि किसी दूसरे का गुण देखकर, किसी की अच्छाई देखकर तुम उसका प्रशंसा कर रहे हो, और किसी के आ, आ, मतलब थोड़ा सा अवगुण देखकर तुम उसको आ, मतलब चोट पहुँचा रहे हो, उसे तुम नफरत कर रहे हो या तुम उसे इधर उधर बोल रहे हो। आपके हस्बैंड वाइफ कह रहे हैं अरे मैं वो नहीं कह रहा, मैं ये बस पूछ रहा हूँ, पूछ रही हूँ, तुम हंसे क्यों? यार हो जाता है, अब क्या मैं हंसना भी छोड़ दूँ क्या? तो कह रहे यही, यही जो चीज़ है ना तुम्हारी, यही जो चीज़ है, मेरी बात का कभी रिप्लाई करना नहीं है और खुद चिढ़ के बैठ जाना है। चिढ़ते रहो यार, मेरे को ना बात ही नहीं करनी, किसी से बात नहीं करनी, इनको बुरा लग गया। आई थोड़े से होंगे छुए में से, ठीक है, ये होंगी थोड़ी सी ऐसी सेंसिटिव से, सेंसिटिव सी, इनको चीज़ें ना कभी कभी चुभी भी बड़ी जाती होंगी। ये नहीं देख रहे आपने इनकी प्रशंसा करी, ये देख रहे हैं कि बस <coughs> आपने टॉन्ट में बोल दिया, मुझे ऐसा लगता है तुम तो ना अपने टैलेंट का सिर्फ दिखावा करते हो अपनी इमेज अच्छी रखने के लिए। ओ भाई, इस बात पे ये इतना नाराज़ हो गए आपसे, इतना नाराज़ हो गए कि आपने इनको ना फेक बोल दिया एक तरीके से। ये ना थोड़ा अलग ही सेंस निकाल लेते होंगे, आप समझ रहे हो? <coughs> आप थोड़ी चीज़ बोल रहे हो, ये उसको अलग ही वे में लेकर जा रहे हैं। ये होता होगा जब इनका दिमाग ख़राब हो जाता होगा ना, तब ये ऐसे करते होंगे। तो क्या है, चुपचाप सो गए, आपने सीटी बजाई, ताली बजाई, गाने गाए, चुटकियाँ बजाई, नहीं माने। <coughs> इनको मज़ा तो बड़ा आ रहा है, आप ये सब कर रहे हो। क्या करा आपने, तकिया फेंक के मारा। कह रहे क्या है, क्यों मेरी नींद डिस्टर्ब कर रहे हो? हाँ करूँगी मैं नींद डिस्टर्ब, मैं करूँगा, क्योंकि तुम पीठ करके क्यों सो रहे हो ऐसे मेरी तरफ पे, मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मुझे ऐसा लग रहा है कि पता नहीं मैं किसके साथ सो रही हूँ, मैं किसके साथ सो रहा हूँ, ऐसा लग रहा है पता नहीं आ, आ, क्या है ये पुतला सा। और कहीं करवट भी नहीं ले रहे हैं, मूवमेंट भी नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ना, बिल्कुल ही जान ही ना हो। अब थोड़ा आपकी तरफ पे हुए, आंखें बंद कर रखी हैं, क्योंकि आपसे आंखें मिलाई तो इनकी हंसी छूटी, हाँ आपसे आंखें मिलाई तो इनकी नाराज़गी गई समझो। अब आप इनके पास आए और इनको ना इनका कंबल खींचने लग गए, मेरे को दो थोड़ा सा कंबल, मेरे को दो, पूरा खींच लिया इनको, बिल्कुल ना ब्लैंकेट लेस कर दिया। <laughs> मतलब ब्लैंकेट नहीं है इनके ऊपर, अभी कंबल नहीं है, तो थोड़ा थोड़ा काँप रहे हैं, एसी चल रहा है, कूलर चल रहा है, तो काँप रहे हैं। आप कह रहे हो लो ओढ़ लो, नहीं मुझे नहीं ओढ़ना, लो ओढ़ लो ना, नहीं मुझे नहीं ओढ़ना, अच्छा लो ओढ़ लो, मैं मैं उड़ा दूँ, मैं उड़ा दूँ। <laughs> आप कर रहे हो तो आपने कर करा के इनको लपेट लिया। अब जब लपेटा तो आपने कहा मुझे ठंड लग रही है, थोड़ा सा मेरे पास आ जाओ, तो कंबल ले लो ना तुम, आंखें तो खोल लो, क्या है तुम आंखें क्यों नहीं खोल रहे हो? आप इनकी ना आंखें खोलने लग गए, क्यों नहीं खोल रहे आंखें, देखो मेरे को, लुक एट मी। हाँ अब अब थोड़ा सा गुस्से में बोला ना आपने, लुक एट मी, देखो मुझे। अब थोड़ा आंखें खोली। <coughs> क्या है, बहुत तेवर हो रहे हैं, बहुत नखरे हो रहे हैं, एक छोटी सी क्या मैं मेरी मेरी हंसी से तुम्हें प्रॉब्लम हो गई? नहीं, सच बताऊँ किससे प्रॉब्लम हुई? प्रॉब्लम किसी चीज़ से नहीं हुई है मुझे, थोड़ा बहुत बुरा लगा, छोड़ दिया, बट I want this. अगर ये नहीं होता तो तुम मेरे करीब इतने नहीं आते। अरे झूठे, हाँ झूठी, बहुत झूठ बोलते हो ना, बहुत झूठ बोलते हो। नहीं मैं सच बोल रहा हूँ। अच्छा ठीक है, झूठ भी है तो क्या हो गया इसमें, मेरे पास तो ये तो सच है। <coughs> ये तो झूठ नहीं है, ये तो सच है।
तो मैं बिल्कुल चिपक के सोऊँगा तुमसे, चिपक के सोऊँगी। और जैसा आपको चिपकता है आपको इतनी हँसी आती, इतनी हँसी आती है और कह रहे हैं हाँ अब अब अच्छा लग रहा है मुझे, अब तुम खूब हंसो खूब हंसो। लेकिन ऐसा वैसा कोई मेरे बारे में बोलता है ना कि मेरे पे हंसता है तो उसको ना तोड़ दो जाके। <coughs> अच्छा ठीक है, डन। अगली बार से ना मैंने खात्मा ही कर देना है, बढ़िया। नहीं नहीं, खात्मा वात्मा नहीं है, लेकिन हाँ एक दो सुना दो। अब अगली बार उसके अगले में सुना है ना, हाँ सुना दिया, लेकिन फिर वही है ना कि गलती करके सॉरी बोल दिया। अच्छा okay okay, I know this, I know you. <laughs> तो मतलब ऐसे होंगे, बड़े ड्रामेबाज होंगे, बड़े ड्रामेबाज, मतलब नाराज़गी दिखा रहे हैं, <coughs> बुरा भी मान गए हैं, फिर अपनी बात ना, अपनी बात में सी थोड़ा सा ना, जैसे आपने वो चुटकियाँ करके मनाया, ऐसे करके मनाया, हाँ, ताली बजा के, सीटी मार के, तकिया फेंक कर, कुछ भी करा आपने, उसी में ये तो मान गए थे, लेकिन थोड़ा क्यों बढ़ाया कि थोड़ा सा आप और प्यार से बनाओ, और प्यार से बनाओ, और प्यार से बनाओ। तो इनकी नाराज़गी ऐसी होती है कि जो आपको इन दी एंड एक हँसी देकर जाती होगी, आँसू नहीं देकर जाती होगी, ठीक है, हँसी देकर जाती होगी इनकी नाराज़गी भी, <laughs> जब इनकी नाराज़गी एंड हो जाती होगी तो। तो बड़े क्यूट किस्म के होंगे। Let's see कि आपके लिए क्या मैसेजेस आते हैं। <coughs> बड़े बड़े प्यारे किस्म के होंगे। हाँ, लेकिन नहीं, छोटी छोटी बात का बुरा मान जाते होंगे, कभी कभी किसी बात का अलग ही मतलब निकाल देते होंगे, बट ये ज़्यादा देर तक चलता नहीं होगा, क्योंकि इनके लिए मैटर ज़्यादा आप ओ, आप और इनका रिश्ता करता है, ये किसी बात की वजह से रिश्ता ख़राब नहीं करते होंगे, ठीक है। You are the precious star of my destiny. तो इनकी कह रहे हैं किस्मत के तारे, तो इनको और किसी तारे के बारे में तो नहीं पता, इनको बस आपके बारे में पता है, और इसीलिए कह रहे हैं कि आप ही हो इनके किस्मत का तारा। Trust me, I am yours, no one in my heart expect you. तो इनके दिल के, इनके दिल में आपके अलावा कोई और है ही नहीं। रिग्रेट, हाँ अगर आपसे नाराज़गी ज़्यादा बढ़ाई, आपसे तू तड़क ज़्यादा करा, तो रिग्रेट इनको ही करना पड़ेगा, इनको ये भी पता है। मेरी हद भी तुम हो और मुझ में बेहद भी तुम हो। यस, आप इनकी हद हो और इनमें ही लिमिटलेस हो आप भी, ठीक है। छू कर मेरे मन को किया तूने ये इशारा, ये बहुत प्यारा सॉन्ग है, ज़रूर से सुनिएगा। और बी थैंकफुल, ये आपके प्रति थैंकफुल भी रहते होंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप कर रहे हो लेकिन ये ग्रेटिट्यूड शो नहीं कर रहे हैं, यस करते होंगे। Can't take off my eyes, आप पर से इनकी नज़र नहीं हटती होगी। And love your boldness, salute your strength. हाँ, आपकी बोल्डनेस वे में, जिस बोल्ड वे में आप दूसरों को आंसर ऐसा कर दोगे, कोई अगर इन पे ऐसा हंसे तो, ठीक है, या इनके ऐसा मजाक उड़ाए तो, तो उस स्थिति को जिस अकॉर्डिंगली आप संभाल लिया करते होगे ना, तो आप ये भी दिखा दिया करते होगे कि भैया संभल जाओ, नहीं तो तुम्हारी पोल खुल जाएगी, ठीक है। Need you in my arms, oh resonate कर रही है बिल्कुल रीडिंग। आपके आर्म्स में रहना, आपकी बाहों में रहना ही तो इनका है ना मेन गोल नाराज़गी का। <laughs> Hey you are still beautiful, तो कह रहे हैं आप अभी भी बहुत खूबसूरत हैं। <coughs> आज तुम पे बहुत प्यार आ रहा है, तो आज इनको आप पे बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा है। और ये हमेशा वो कहते होंगे तुम हर उम्र में मतलब जवान हो, बिल्कुल हर उम्र में तुम खूबसूरत हो। शरीर बूढ़ा ज़रूर होता है लेकिन देखने वाले की नज़र बूढ़ी नहीं होनी चाहिए, है ना। शरीर बूढ़ा ज़रूर होता है लेकिन देखने वाले की नज़र कभी बूढ़ी नहीं होनी चाहिए अपने प्रियतम को जब वो देखता है तो वो उसी भाव से देखे कि ये तो अभी भी उतना ही खूबसूरत है जैसे उस एज में था, जैसे उस एज में थी। तो ये भाव होना चाहिए। चलिए आज की रीडिंग ये थी, बहुत प्यारी रीडिंग आई आज की। अगर आपको अच्छी लगी हो लाइक Subscribe Comment ज़रूर करिएगा। अभी के लिए बाय, ठीक है, जय श्री कृष्णा, हरि बोल।